हेलो एवरीवन, मैं Dr.Supriya Sonalika आप सभी का आज के क्लास में स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा क्लास है वो ugSem-3 के स्टूडेंट्स के लिए है और ugSem-3 के कोर्स में जो paper-5 है, पेपर फाइव नहीं paper-7 है, सॉरी paper-7 है, उसके अंतर्गत जो है वो हम जो ancient and western political thought का जो पेपर है उसके अंतर्गत हम लोग एक विचारक का अध्ययन करेंगे, बहुत ही इम्पोर्टेंट विचारक का अध्ययन करेंगे जिनका नाम है Saint Thomas Aquinas या Saint Thomas Aquinas. हम जानते हैं कि किसी भी जो जो चिंतन चिंतक है उस उसका जो उनके चित उनके विचारों पर जो उनके काल उनके समय की परिस्थितियों का जो है वो असर बहुत ही देखने को मिलता है। तो फास्टर एक विचारक हैं, उन्होंने Saint Thomas Saint Thomas Aquinas के बारे में क्या बोला है। उन्होंने कहा है कि Saint Thomas Aquinas जो हैं वो मध्यकाल का एक महानतम क्रमबद्ध दार्शनिक माना जाता है माना जाता है क्योंकि उस वक्त उस वक्त या उस युग में के समय समग्र विचार का प्रतिनिधित्व जो है इन्होंने किया था। तो इसलिए फॉस्टर ने इनको जो है वो एक महानतम जो है वो दार्शनिक मानते हैं और हैं भी। और Saint Thomas Aquinas जो हैं, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि यह एक मध्ययुगीन मध्ययुगीन कालीन जो विचारक हैं और उस मध्य युग का सबसे जो महान राजनीतिक चिंतक था, जो मध्ययुगीन काल था उसमें जो सबसे महान जो चिंतक था वो उनके नाम वो, वो है कौन थे, वो Saint Thomas Aquinas को हम लोग जानते हैं। और फॉस्टर ने क्या कहा है कि फॉस्टर ने कहा है कि वह जो है समूचे मध्य मध्ययुगीन जो चिंतन का वो प्रतिपा प्रतिनिधित्व करता है करता है जैसा कि अन्य कोई अकेले नहीं कर सकता। फॉस्टर ने उनके बारे में उनके संबंध में ये कहा है कि वो जो पूरा मध्ययुगीन कालीन काल जो था उन सब का प्रतिनिधित्व जो है वो अकेला एक विचारक है Saint Thomas Aquinas जो है वो करते हैं। और उन, उनके विषय में जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी एक्विनास के बारे में कि उसने विचारों की विभिन्न प्रवृत्तियों को जो कि पूर्व में बिखरी हुई थी हुई थी एक विचार प्रणाली से संश्लेषित किया है।
और इस संबंध में शेरवाइन जो हैं वो भी एक एक लिखते हैं सेंट थॉमस के बारे में कि थॉमस के दर्शन का मूल मंत्र यह था कि उसने समरूपता और मतैक्य पर आधारित सार्वभौमिक संश्लेषण और सर्वांगीण पद्धति के निर्माण का प्रयत्न किया। और सेंट थॉमस का जो मुख्य जो कार्य था, मुख्य जो कार्य था वो क्या था? समन्वय करना। देखिए, हम जानते हैं कि उनके पहले के जितने भी जो पहले शताब्दियों में जितने भी विधिवेत्ता थे, धर्मशास्त्रियों थे या टीकाकार जो थे, ईसाई प्रचारक थे, चर्च थे और राज्य के समर्थक आदि ने अपने अपने विचार, अपने अपने विचार थे और सभी अपने दृष्टिकोण से दृष्टिकोण जो है इसके बारे में व्यक्त करते थे। लेकिन सेंट थॉमस जो ने इस इन विभिन्न विचारों और दृष्टिकोणों में क्या किया है, एकता और क्रमबद्धता स्थापित करने का प्रयास किया है। इनको जो है एक पद्धति के रूप में, एक पद्धति का रूप प्रदान किया है और इसलिए फॉस्टर ने उसे विश्व का महान क्रमबद्ध दार्शनिक कहा है, एक समन्वय विचारक कहा है। समन्वय इसने क्या किया, जो है जो मध्ययुगीन काल था जिसमें जो है वो चर्च जो है वो काफ़ी चर्च की सत्ता हावी थी स्टेट पे और धर्म जो है वो पूरा अपने चरम पे था और उसमें नैतिकता धर्म ये जो है वो काफ़ी का बोलबाला था और राज्य जो था वो वो वह जो था चर्च के अंदर जो एक कार्य करने वाली संस्था के रूप में जाना जाता था या ऐसा मानना था विचारों का। और उस ऐसे मध्ययुगीन काल में जो Saint Thomas Aquinas जो हैं उन्होंने चर्च और राज्य के बीच एक समन्वय या कड़ी जो है वो स्थापित की और इसके कारण जो है इनको मध्ययुगीन जो कालीन विचारक हैं उनमें सबसे प्रमुख विचारक के रूप में जो है हम लोग पढ़ते हैं या जानते हैं राजनीतिक चिंतन के चिंतन के अंतर्गत। अब है इनका लाइफ पर जीवन परिचय क्या था, इनका जो लाइफ हिस्ट्री था वो क्या था। तो Saint Thomas Aquinas जो हैं इनका जन्म जो है वो 1225 में नेपल्स जो है इटली में, हमने जो अपने लास्ट अध्ययन हमने किया था उसमें मैंने बताया था कि वो पांच भागों में विभाजित था उस समय इटली, और उसी में एक एक जगह जो था वो नेपल्स था। तो नेपल्स के एक्विनो नगर में, एक्विनो नगर में हुआ था इनका जन्म। और उनके पिता का जो नाम था वो था काउंट डलफोल्ड ऑफ एक्विनो जो थे, और फ्रांस का राजा से संबंधित थे, मतलब उनके संबंधी थे। और उनकी जो बाल अवस्था थी वो काफ़ी चूँकि राजघराने से संबंधित थे तो ऑब्वियसली जो उनका बाल्यकाल था वो काफ़ी सुख एवं ऐश्वर्य से पूर्ण था। और इन्होंने विभिन्न जगहों पर जैसे अपनी शिक्षाएं जो है वो प्राप्त की और नाइन्टी ट्वेल्व फिफ्टी टू में, सन ट्वेल्व फिफ्टी टू में थॉमस एक्विनास के अध्ययन, अध्यापन और लेखन का जो ये पवित्र जो व्यवसाय था, वो कार्य था, अपने जीवन में अपनाया और इसको इसी क्षेत्र में वो अपने अपना जो है वो इसको अपना व्यवसाय बनाया।
मिल गया मिल गया वाउचर से वेल्डिंग अगली बार आएँगे तो वाउचर था ना आपके लास्ट डेट था रिन्यू करने का।
और जो एक्विनस के जीवन काल में सम्राट तथा पोप के मध्य का जो संघर्ष जो था वो जो उस समय बढ़ने लगा था और उसे इस संघर्ष की घटनाओं का प्रत्यक्ष अनुभव करने का जो है वो अवसर मिला था कि किस तरह से स्ट्रगल जो है वो चल रहा था, किसके बीच, पोप के बीच और राजा के बीच, that means कि चर्च के बीच एंड राज्य के बीच जो संघर्ष था उसको इसने बहुत ही करीबी से, बहुत ही नज़दीकी से देखा था और उसको अनुभव किया था। और जो धर्म संस्थाओं से उसका जो था घनिष्ठ जो है वो संपर्क जो तो शुरू से ही रहा था, तो इसलिए उसने उसकी तरफ उसका झुकाव था और राजाओं और सम्राटों का यह संबंधी था, तो एक तरह से वो राज्य घराने से भी था और धर्म में भी उसकी रुचि थी। साथ ही साथ उसका, उसने जो बहुत सारी यात्राएं की उससे, उसके अनुभव से भी राजनीतिक घटनाओं और पर्यवेक्षक ज्ञान में उसकी अभिवृद्धि हुई थी। और इस तरह से इसने जो है वो अपनी जीवन यात्रा जो है वो शुरू की थी। और बारह सौ छप्पन में उसे मास्टर ऑफ जो है थियोलॉजी, मास्टर ऑफ थियोलॉजी की उपाधि से विभूषित किया गया। और उसके पश्चात उसने ईसाई संप्रदाय की खूब सेवा की, ये चूँकि मिला। और उसके बाद वह जो है अपने समय के राजनीति शास्त्र, धर्मशास्त्र तथा तर्कशास्त्र का जो है वो प्रकांड जो है वो विद्वान समझा जाने लगा जब इसको ये उपाधि मिली। और बड़े-बड़े राजा उससे राजाओं के कर्तव्य पर प्रकाश डालने के लिए उसे बुलाते थे और उसे प्रार्थना किया करते थे। तो अध्यापन और लेखन का कार्य में, कार्य में व्यस्त जीवन व्यतीत करते हुए जो है वो ट्वेल्व हंड्रेड सेवेंटी फोर में जो है उसका जो है लास्ट में देहांत, देहांत जो है वो हो गया। और सैंतालीस वर्ष की जो कम, इतनी कम आयु थी उसमें यह इसकी मृत्यु हो गई। और चौदहवीं शताब्दी के प्रथम चरण में, चौदहवीं शताब्दी के प्रथम चरण में जॉन बाईसवें ने इसे ईसाई धर्म, ईसाई धर्म के संतों में प्रतिष्ठित किया, प्रतिष्ठित किया इसका नाम और स्थान दिया। और जो सोलहवीं शताब्दी में जो पायर, पायस पंचम थे ने उसे doctor of the church, doctor of the church की भी उपाधि जो है वो प्रदान की थी।
नहीं नहीं है।
और उन्नीसवीं शताब्दी में लियो तेरहवें ने, लियो तेरहवें ने अपने आदेश द्वारा धर्मशास्त्र के विद्यार्थियों के लिए उसके ग्रंथों का जो है वो अध्ययन करना अनिवार्य था। तो आप सोच सकते हैं कि उस समय यह कितना ही महान और तेजस्वी जो था वो था, जिसने जो चर्च और राज्य के बीच जो संघर्ष चल रहा था उसको नज़दीक से देखा और किस तरह से उनमें समन्वय करने की जो बातें हैं वो की और इसको इसने इन्हें कितनी तरह की उपाधियाँ से सम्मानित किया गया, कुछ तो उनको मरणोपरांत और कुछ जो है उसके पहले।
अमेजन पे है। हाँ हाँ वही बता रहा हूँ गिफ्ट मेरा पास हो गया। उसमें कुछ और कुछ करने के लिए दे रहा है और तो कुछ नहीं है।
तो ये कुछ इनके जीवन से संबंधित बातें थी। अब इसके बाद हम देखेंगे कि इनकी रचनाएँ क्या हैं, इनके इन्होंने इनकी इनकी रचनाएँ क्या हैं, इन्होंने कौन कौन से ग्रंथ ग्रंथों की रचना की है।
नहीं होगा बिग बाज़ार सात सौ
तो वो कैटलिन के अनुसार थॉमस ने कुल मिलाकर लगभग साठ ग्रंथों की रचना की थी। लगभग उसने एक्विनास ने लगभग साठ ग्रंथों की रचना की थी। इसमें प्रमुख ग्रंथों में एथिक्स एथिक्स, दूसरी पॉलिटिक्स और उसके बाद on kingship, to the king of Cyprus, to the king of Cyprus, उसके बाद सुमा थियोलियो थियोलॉजिका और rule of princes, Summa Contra Gentiles आदि नाम प्रमुख है।
वही सब था अमेजन का गिफ्ट कार्ड था बिग बाज़ार का सब यही सब लेना था Flipkart का था Myntra था।
फिर से मैं एक बार रिपीट करती हूँ कि इस, इसने जो है कैटलिन ने बताया है कि लगभग इसने साठ ग्रंथों की रचना की थी और उन ग्रंथों में जो सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ थी, तो पहली जो थी वो थी एथिक्स, दूसरी जो है वो पॉलिटिक्स और तीसरी जो है ऑन किंगशिप, ऑन किंगशिप जो किताब थी।
गिफ्ट गिफ्ट वाउचर मांग रहा था। हाँ अमेजन अकाउंट में ऐड करना है।
अगली जो पुस्तक थी to the king of Cyprus, to the king of Cyprus.
add करने का क्या टाइम दिया है वो?
अगली जो किताब है वो है सुम्मा थियोलोजिया, सुमा थियोलॉजिया, थियोलॉजिया। उसके बाद नेक्स्ट जो था rule of princes, rule of princes. और जो अगली पुस्तक थी सुमा कंट्रा जेलाइस, सुमा कंट्रा
तो
जेटाइल जेंटाइल्स, जेंटाइल्स, जेंटाइल्स।
तो मोबाइल कोई करने करने सकते हैं या तो गिफ्ट अमेजन।
तो ये कुछ उसकी प्रमुख जो थी वो प्रसिद्ध पुस्तकें थी।
अकाउंट में ऐड करना होगा नहीं तो मेल करेंगे अकाउंट में
और राजनीति शास्त्र से संबंधित जो उसके विचार जो हैं वो एथिक्स जो उसकी पुस्तक थी एथिक्स और दूसरी पुस्तक जो पॉलिटिक्स थी की टीकाओं में मिलता है राजनीति से संबंधित जो है उनके विचार।
अकाउंट्स वाला आईडी तो अभी अमेजन का अकाउंट है अभी चार पाँच साल वहाँ वहाँ पे उसको स्क्रैच करना पड़ता है।
और इन टीकाओं की रचना काल लगभग 1270 से लेकर 1272 तक माना गया है। और जो अरस्तु ने इन ग्रंथों की टीकाओं उनमें उसके समकालीन युग के अन्य विद्वानों में लिखी गई है, किंतु उन सब में भिन्न Saint Thomas Aquinas की टीकाएँ, टीकाओं की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यह रही है कि उनमें अन्य टीकाओं से भिन्न यह सराहनीय प्रयास किया गया। अरस्तु के वाक्य में ज्यों ज्यों का ज्यों प्रयुक्त करने, करते हुए ईमानदारी के साथ उनकी टीकाएँ उसने की है। और इसलिए अरस्तु ने, अरस्तु के ग्रंथों के टीकाओं के रूप में वह आज भी महानतम जो है वो टीकाकार के रूप में माना जाता है। ये माना जाता है कि जो Saint Thomas Aquinas थे उनमें और अरस्तु में काफ़ी जो है वो समानताएं पाई जाती हैं। जो यूनानी विचारक एरिस्टोटल थे उनके विचारों में और एक्विनस के विचारों में जो है वो काफ़ी समानता पाई जाती है। और फॉस्टर ने क्या कहा है?
अमेजन का ही नंबर उसमें ऐड
फॉस्टर ने कहा है कि एक्विनस जो है वो विश्व के महानतम व्यवस्थित दार्शनिकों में से एक था।
हाँ फिर वहाँ से जब परचेज करेंगे तो वहाँ से पेमेंट हो जाएगा
उसका कार्य जो कार्य जो था उसका कार्य सब सबको साथ रख रखना था। उसका कार्य क्या था? सभी को साथ लेकर चलना, मिलाकर, मतलब समन्वय, कोऑर्डिनेशन जो रखना था, जो कि पहले अलग, जो अलग अलग पहले बिखरा हुआ था, पड़ा हुआ था। जैसा कि मैंने प्रारंभ में भी कहा कि जो विचारधाराएं थी काफ़ी बिखरी हुई थी मध्ययुग काल में, और उसको जो है वो एकत्रित करने का जो का, काम जो है वो Saint Thomas Aquinas ने किया है। और जो अधिक रूप में था उसको टुकड़ों टुकड़ों में जो था उसको एक जगह जो है वो उसको संकलित करके एक भवन, भव्य भवन का जो है वो निर्माण किया है। ये बातें फॉस्टर ने कही है। उसके बाद सेबाइन ने उसे संपूर्ण मध्ययुग में दार्शनिक महत्व रखने वाला विचारक कहकर भी संबोधित किया है सेबाइन ने।
उसका कोई कोई मेल फॉरवर्ड करेंगे उसमें
ये तो कुछ उनके रचनाओं के बारे में थी और जो कुछ विचारक उनके बारे में उन्होंने कहा उसके बारे में थी।
कोई भी उसका मेल फॉरवर्ड कीजिए
अब था कि जो Saint Thomas Aquinas थे वो मध्यकालीन जो दार्शनिक थे, विचारक थे, उनमें महानतम कैसे हो गए, कैसे हुए, आखिर इनकी विचारों में क्या भिन्नताएं थीं कि जो जो इन्हें महान बनाने लगी, बन, बन, बनाई। तो देखिए, मध्यकाल में दार्शनिक दार्शनिकों में संत थॉमस का स्थान सर्वोपरि इसलिए है क्योंकि उसने अनेक परंपरा विरोधी तत्वों और सिद्धांतों का में समन्वय स्थापित करने का प्रयास किया है। उसने एक पद्धति के रूप में पद्धति का रूप जो है वो प्रदान करने का प्रयास किया है। और सेंट थॉमस थॉमस ने धर्मशास्त्र, तर्कशास्त्र, दर्शन शास्त्र और राजनीति शास्त्र का अपने युग का सबसे श्रेष्ठ अधिकारी सबसे श्रेष्ठ अधिकारी विद्वान जो है वो माना जाता है। उसकी राजनीतिक बुद्धि का प्रमाण इस बात से मिलता है कि वह बड़े बड़े नरेश, उस नरेश और जो शासक थे जो थे कि कर्तव्यों को बताने की प्रार्थना उससे करते थे कि क्या राजा का कर्तव्य है, वो एक्सप्लेन करने के लिए उसे अपने राज्य में बुलाते थे। क्योंकि इतनी महारत इसने हासिल की थी। और दूसरी चीज़ थी कि इन सभी विषय जो बिखरे हुए थे, काफ़ी इनमें संघर्ष था, काफ़ी एक टकराव था धर्म को लेकर, राजनीति को लेकर, नीति को लेकर, चर्च को लेकर, राज्य को लेकर। तो इस तरह ऐसी स्थिति में, ऐसे वातावरण में सेंट थॉमस जो एक्विनस थे, उन्होंने एक समन्वय का काम किया और सभी को एक साथ लेकर चलने का प्रयास किया और कोशिश की कि वो जो है वो एक समन्वय स्थापित कर सकें और उसको तरह तरह की सलाह सलाह जो है वो दिया गया था। और डॉक्टर विश्वनाथ प्रसाद वर्मा ने इस संबंध में लिखा है कि महान धर्मा धर्माचार्य और तेजस्वी दार्शनिक Saint Thomas Aquinas मध्य युग की एक अतिशय प्रचंड विभूति है। समस्त ईसाई जगत में उसके उच्चाशय व्यक्तित्व को छूने वाला कोई दूसरा व्यक्ति जो है अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है। उन्होंने इतनी अच्छी बात जो है उसके लिए कही कि वो जो जो मध्य युग का जो है किस तरह से इतना बड़ा विचारक और ये बना। अब है कि Saint Thomas Aquinas का जो सिद्धांत था, जैसे उन्होंने बताया कि पद्धति का निर्माण किया, तो जो पद्धति जो थी उसकी क्या थी, समन्वयवाद जो विचारधारा था, उसके बारे में अब हम लोग देखेंगे कि उस उसने जो ये समन्वय जो स्थापित किया है उसकी उस विचारधारा क्या थी। तो Saint Thomas Aquinas जो हैं वो मध्य युग मध्ययुगीन उन विचारों विचार परंपराओं से संबद्ध था जिसमें मध्ययुगीन विश्वविद्यालय की संज्ञा दी जाती थी, जिसे मध्ययुगीन विश्वविद्यालय विद्या विद्यालयवाद की संज्ञा दी जाती थी। और विश्वविद्यालयवाद से क्या अभिप्राय है, तो मध्य युग में पाई जाने वाली उस चिं उस चिंतन पद्धति से है जिसमें ईसाई धर्म की रूढ़ियाँ एवं प्राचीन दार्शनिकों की युक्तिमूलक सिद्धांतों में समन्वय स्थापित करने का प्रयास किया गया है। एक्विनस का विशेष महत्व इस बात पे है इस बात में है कि उसने दो पुराने आचार्यों उसने दो पुराने आचार्यों अरस्तु और ऑगस्टाइन के अरस्तु और ऑगस्टाइन के दर्शन शास्त्र तथा धर्मशास्त्र पर परस्पर विरोधी सिद्धांतों में भी एकता स्थापित कर दी है। और अरस्तु ने क्या कहा था? अरस्तु का जो अरस्तु जो है वो क्या चीज़ पर जोर देता था? विवेक पर, रीज़न पे जोर देता था। और ऑगस्टाइन जो थे वो, वो विश्वास पर, फेथ पर जो जोर देता था। तो एक्विनस ने अरस्तु की बातों को सही मानते हुए अंतिम सत्य नहीं माना माना जाता है और वह जो है समझता है कि ईसाई धर्म द्वारा प्रतिपादित जो सत्य है उस ज्ञान को प्राप्त करने वाला है। उसे प्राचीन यूनान की उसे प्राचीन यूनान की बुद्धिजीवी बुद्धिवादी जो विचारधारा का ईश्वरीय ज्ञान जो है पर जो है वो बल देने वाली ईसाई परम ईसाई विचारधारा के साथ जो है उसने समन्वय को स्थापित करने का प्रयास किया है। तो ये उसने कोशिश की है। उसने विश्वास विवेक तथा विश्वास में समन्वय विशेष और जो दो बड़े विचारक थे जो ऑगस्टाइन और दूसरे अरस्तु, एक तो विवेक पर जोर देते थे और दूसरा जो है वो जो विश्वास पर, फेथ पर ज़्यादा ये करते थे। तो इन दोनों के बीच जो है किस तरह से कोऑर्डिनेशन करके इन्होंने समन्वय बैठाने तथा चर्च के सिद्धांतों का क्लासिक विद्या के पुनरुत्थान में से प्रकाश में आए तर्कसंगत अधर्मी दर्शक में तालमेल बैठाने का जो है वो प्रयास करने का की कोशिश जो है वो की है। तो ये था कुछ उनके बारे में जो एक व्यवहारिक जो उनकी जो जीवन से परिचय, उनसे उनके विचारों से संबंधित जो कुछ विचार थे उसके बारे में हमने पढ़ा। अब हम जानेंगे कि जो Saint Thomas Aquinas थे तो उनका जो जो विचार था वो क्या था, स्टेट के बारे में वो क्या विचार रखते थे। तो स्टेट के बारे में उनके विचार क्या थे उसका जो है वो अध्ययन जो है अब हम करेंगे कि क्या है। जैसा कि हमने शुरू में ही कहा कि जो एक्विनास हैं उनका जन्म बारह सौ पच्चीस में हुआ, नेपल्स में हुआ और उनकी मृत्यु बारह सौ चौहत्तर ईस्वी में हो गई और बहुत ही कम समय में उनकी मृत्यु हो गई। और इन्होंने मध्ययुगीन काल में और जो प्राचीन युगीन काल में था एक समन्वय स्थापित करने की कोशिश की और उस समय के दो महान जो विचारक थे अरस्तु और ऑगस्टाइन, तो उनके इन दोनों विचारों में किस तरह से समन्वय स्थापित की और समन्वयक विचारक के रूप में जो है वो जाने जाते हैं। तो ये इटली के महान जो थे वो दार्शनिक थे और एक्विनास के राज्य संबंधी विचार पर जो है वो अरस्तु का जो है वो प्रभाव जो है वो बहुत ज़्यादा देखने को हमें मिलता है। और एक्विनास तथा अरस्तु के विचारों में बहुत अधिक समानता जो है वो देखने को मिलती है और शायद इसलिए एक्विनास को मध्य युग का अरस्तु भी कहा जाता है। एक्विनास को मध्य युग का अरस्तु भी कहा जाता है। एक्विनास अरस्तु के इन बातों का समर्थन करते थे कि जो राज्य है, राज्य जो है वह एक नेचुरल प्राकृतिक प्राकृतिक या कुदरती जो है वो संस्था है। अरस्तु ने भी इस बात को कहा था और उस बात का समर्थन एक्विनास ने भी कहा है कि जो राज्य जो है वो एक नेचुरल कुदरती जो है वो संस्था है, ना कि इसे परमात्मा, गॉड या किसी अलौकिक शक्ति ने बनाया है। और यह एक जो है वो विकास की प्रक्रिया से होती हुई जो है वो राज्य का जो आज स्वरूप है वो हुआ हमारे सामने आई है। ये बातें जो है वो एक्विनस कहते हैं और यही बातें अरिस्टोटल ने भी अपने राज्य संबंधी विचारों के अंतर्गत की थी। उसके बाद है कि वे कहते हैं कि राज्य जो है, राज्य एक क्या है, कल्याणकारी संस्था है। एक्विनस ने क्या कहा कि राज्य एक कल्याणकारी संस्था है और राज्य में रहकर ही व्यक्ति का जो है वो विकास हो सकता है। मतलब अगर व्यक्ति का विकास अगर कहीं संभव है तो वह सिर्फ और सिर्फ राज्य में ही हो सकता है। और यही बात जो है राज्य संबंधी जो बातें थी वो एरिस्टोटल ने भी अपनी अपने राज्य संबंधी विचार के अंतर्गत कही थी। तो राज्य संबंधी इन विचारों को, जैसे कि राज्य एक लोक कल्याणकारी संस्था है, उसके बाद राज्य का विकास, राज्य जो है वो विकास का परिणाम है और राज्य में ही व्यक्ति का विकास हो सकता है। तो ये सारी बातों बातें का बातों का जो है वो समर्थन एक्विनास ने जो है वो किया है। इसके अलावा क्या है, इसके अलावा उस समय की जो ईसाई मान्यता थी, ईसाई मान्यता थी कि राज्य एक अलौकिक संस्था है, राज्य एक अलौकिक संस्था है या राज्य को परमात्मा ने बनाया है। जब मध्ययुग युग युगीन काल था तो उस समय जो एक कंसेप्ट था कि राज राज्यों पर चर्चों का क्या था, आधिपत्य था और वो चर्च से, राज्य से सुपीरियर माने जाते थे चर्च। तो उस समय जो था ईसाइयत जो मान्यता थी उसका काफ़ी वो अपने चरमोत्कर्ष पर थी और राज्य को एक अलौकिक संस्था या परमात्मा या राज्य को परमात्मा ने बनाया है और राजा जो है, राजा को परमात्मा ने शासन करने का जो है वो अधिकार दिया है, इसलिए राज्य बना है। ऐसी एक मान्य मान्यता थी उस समय मध्य युग में और बना है। तो इन ऐसी सभी जो अतार्किक जो मान्यताएं हैं, धारणाएं हैं, उन सब का जो है एक्विनस खंडन करते हैं।
और यहाँ एक और बात ध्यान देने योग्य है कि जहाँ पे मार्क्सवाद क्या कहता है, मार्क्सवाद कहता है कि राज्य के ढह जाने पर या राज्य के लोप हो जाने के बाद या ख़त्म हो जाने के बाद ही संघर्ष खत्म होगा और जो है शांति आएगी। मार्क्स ने क्या कहा अपने मार्क्सवाद के सिद्धांत के अनुसार कि जो है वो एक दिन राज्य का लोप हो जाएगा और जब यह रोक जो होगा तभी वर्ग संघर्ष खत्म होगा और वहीं तभी वो शोषण खत्म होगा और जो और तभी राज्य में जो अभी तभी जो है वो समाज में जो है वो शांति आ पाएगी और असमानता जैसी जो चीज़ें हैं वो समाप्त हो पाएंगी। तो ये बातें जो है वो मार्क्स कहते थे। तो एक्विनास का जो दर्शन से हमें हमें एक्विनास के दर्शन में हमें क्या पता चलता है? हमें पता चलता है कि राज्य एक लोक कल्याणकारी संस्था है और कोई शोषण करने की संस्था नहीं है। मतलब राज्य एक लोक कल्याणकारी संस्था है और न ही कि वह कोई शोषण करने का की संस्था है। और राज्यों में रहकर ही व्यक्ति का जो है वो विकास हो सकता है और कल्याण हो सकता है, ये एक्विनास ने कहा है। और एक्विनास कहते हैं कि राज्य के बाहर जो है हम इंसान की कल्पना के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं कि इसके मतलब राज्य के बाहर इंसानों के बारे में जो है वो हम उसके कल्पना भी जो है के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं। और इसलिए वो जो है एक्विनास जो है वो राष्ट्र राज्य जो है का समर्थन करते हैं, राष्ट्र राज्य का समर्थन करते हैं। और आजकल जो राज्य हम देखते हैं वो भी क्या है, एक राष्ट्र राज्य है, मतलब नेशन स्टेट्स हैं। तो इसके अलावा जो प्राचीन जो यूनान था, यूनान राज्य था, उसमें क्या था, नगर राज्य था। और जो यूनान में जो नगर राज्य होते थे, और भारत में भी हम लोगों ने देखा है कि छोटे छोटे जो रियासतें होती थी या रियासतें या जनपद जो होते थे, हमने देखा है और सुना है कि उस समय हुआ करते थे। तो एक्विनास कहते हैं कि राष्ट्रीय राज्य जो है वो उचित है क्योंकि वे सभी वे क्योंकि वे सभी वे अपनी आत्मा वे आत्मनिर्भर हैं। क्योंकि राष्ट्र राज्य क्यों सही है? क्योंकि वो आत्मनिर्भर हैं, हो सकता है या आत्मनिर्भर होता है और अपनी जो है वो सुरक्षा करने में वो जो है वो सक्षम होता है, सक्षम होता है। और राष्ट्र राज्य इसलिए अच्छा है क्योंकि वह जो है आत्मनिर्भर है और अपनी सुरक्षा कर सकता है, अपने लोगों का कल्याण कर सकता है। आ, लेकिन एक छोटे नगर राज्य में आ, क्या था, एक छोटे रियासत में के पास पर्याप्त संसाधन नहीं थे, नहीं होते थे, उनके पास पर्याप्त शक्ति नहीं होती थी और ना ना ही उनके पास लोगों के कल्याण करने के लिए कोई स्रोत होते थे, कोई सोर्सेस होते थे। तो स्रोतों की जो कमी है और शक्ति की कमी के कारण जो है कोई भी राज्य जो है वो आत्मनिर्भर नहीं हो सकता है। जब ये दोनों चीज़ नहीं होंगे किसी स्टेट के पास, एक तो संसाधन और दूसरी शक्ति, ये दोनों अगर पर्याप्त मात्रा में नहीं है तो वह जो है वो आत्मनिर्भर राज्य नहीं हो सकता है और ना ही उस वह अपने लोगों के कल्याण के लिए कुछ कर सकता है और ना ही जो है राज्य जो है, यह राज्य इस तरह का जो राज्य है वह उचित हो सकता है। ये एक्विनास ने कहा है। इसलिए उन्होंने क्या किया है कि राष्ट्र जो राज्य हैं उनका समर्थन किया है। इसके बाद उन्होंने एक और बात जो कही है, एक्विनास जो है वो कहते हैं कि राज्य की शासन प्रणालियों का वर्गीकरण करते हैं। जो शासन प्रणाली है, जैसे कि अरिस्टोटल ने भी किया था अपने शासन प्रणालियों के बारे में कि किस तरह से एक व्यक्ति का शासन होगा तो राजतंत्र होगा, कुछ लोगों का होगा तो फिर निरंकुश कैसे परिवर्तित होता है, फिर कैसे कुलीन तंत्र आता है, धनिक तंत्र आता है, संवैधानिक तंत्र आता है और फिर जो है वो प्रजातंत्र आता है। तो उसी तरह से एक्विनास ने भी जो है वो राज्यों का वर्गीकरण करते हैं और वो कहते हैं कि शासन प्रणाली प्रणालियाँ जो होती हैं वो न्यायपूर्ण होती हैं। मतलब शासन प्रणाली का वर्गीकरण किया है और वे कहते हैं कि कुछ शासन प्रणालियाँ जो होती हैं वो न्यायपूर्ण होती हैं और कुछ शासन प्रणालियाँ अन्यायपूर्ण होती हैं। उसने उनके अनुसार राजतंत्रात्मक जो शासन प्रणाली है वो राज वो न्यायपूर्ण है और निरंकुश जो शासन प्रणाली है वो अन्यायपूर्ण है। उसी तरह जो कुलीन तंत्र तंत्रात्मक जो व्यवस्था है वो न्यायपूर्ण है और दूसरी ओर जो धनिक तंत्र है वो अन्यायपूर्ण व्यवस्था है। और उसके बाद जो प्रजातंत्रात्मक जो व्यवस्था है या संवैधानिक या बहुसंख्यकों का जो प्रजातंत्र है या संवैधानिक तंत्र है वो जो है एक न्यायपूर्ण व्यवस्था है और जनतंत्र जो है वो एक तरह से अन्यायपूर्ण व्यवस्था है। तो ये इस तरह से उन्होंने अपने शासन प्रणालियों का वर्गीकरण जो है वो करते हैं। इसके बाद Saint Thomas Aquinas जो है वो राज्य को कहते हैं कि जो राजतंत्र को जो है वो के बारे में कहते हैं कि एक सीमित राजतंत्र को एक अच्छी शासन प्रणाली मानते हैं। एक सीमित लिमिटेड जो जो डेमोक्रेट डेमोक्रेसी है उसको जो है वो सॉरी लिमिटेड जो मोनार्की है, राजतंत्र है, वो जो है वो सबसे जो है बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या उसमें बहुत अच्छा अच्छे से लोगों की देखभाल होती है, जन कल्याण के काम किए जाते हैं, लोगों की भलाई के लिए काम किए जाते हैं। तो सीमित राजतंत्र जो को है सबसे अच्छी शासन प्रणाली जो है वो एक्विनस मानते हैं। और एक्विनस कहते हैं कि राज्य के जो कार्य हैं वो क्या हैं। तो राज्य का जो कार्य है, राज्य के कार्य में जो सबसे जो महत्वपूर्ण और जो बेसिक कार्य है वो कार्य जो है वो है जनता का कल्याण करना, जनता का कल्याण करना। इसके अलावा सामाजिक कार्य या इसके अलावा राजा को शक्ति का उपयोग कैसे करना चाहिए, तो जैसे कि शक्ति उसे, तो वो बताते हैं कि राजा को शक्ति का उपयोग कैसे करना चाहिए। तो इस इस संदर्भ में उन्होंने कहा है कि राजा को शक्ति का प्रयोग वैसे ही करना चाहिए जैसे कि शक्ति उसे परमात्मा ने जनता के कल्याण के लिए दी हो। मतलब वो शक्ति जो उसे मिली है परमात्मा से, वह जो है जनता के कल्याण करने के लिए है, के लिए दी गई है। और शासक को जो है वो सीमित शक्ति का प्रयोग करना चाहिए और सिर्फ कल्याण के लिए और राज्य में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए करनी चाहिए। और दूसरी महत्वपूर्ण बात जो बताते हैं, वो कहते हैं कि कि राज्य में कानून का शासन होना चाहिए, रूल ऑफ लॉ, जिसका समर्थन अरिस्टोटल ने भी कहा है कि विधि का शासन होना चाहिए। तो ये बात जो है अरस्तु ने भी अपने राज्य संबंधी जो उनके विचार थे उसके अंतर्गत कहा था कि एक पहला तो राजा को जो है वो एक लिमिट जो है लिमिटेड जो है वो राजतंत्र होना चाहिए, शक्ति का प्रयोग जो है बहुत कम करना चाहिए और शक्ति का प्रयोग ठीक उसी प्रकार करना चाहिए जिससे कि राज्य में शांति व्यवस्था बन हो सके, राज्य का कल्याण हो सके। और उसके संदर्भ में उन्होंने बताया भी कि राजा को शक्ति का प्रयोग ठीक उसी प्रकार करना चाहिए जैसे कि परमात्मा ने परमात्मा ने जनता के कल्याण के लिए वो उसे शक्ति दी हुई। ये नहीं कि उसको निरंकुश बन जाना चाहिए, जनता का शोषण करना चाहिए, अत्याचार करना चाहिए, तो इन सब ये सब चीज़ें नहीं करने के लिए उसे शक्ति दी गई है। तो मैंने शक्ति जो दी गई है मीन्स कि उसका उपयोग जो है सदुपयोग होना चाहिए। और इसके बाद जो एक्विनस हैं वो कहते हैं कि शासक को राज्य की जो देखभाल करनी चाहिए, जो जो राज्य है उसकी देखभाल करने की जिम्मेवारी जो होती है वो शासक की होती है। और वो कहते हैं कि राजा के एक राजा का एक कार्य यह भी होता है कि वह जनसंख्या को नियंत्रित करे, मतलब पॉपुलेशन कंट्रोल करना भी एक राजा की जिम्मेवारी होती है कि वह अपने राज्य में जनसंख्या को कंट्रोल करके रखे और करना भी उसका एक काम है। उसके जो कल्याणकारी विचार जो हैं और जो पॉपुलेशन कंट्रोल का जो विचार है वो बहुत ही बड़ा विचार है। भले ही ये विचार आज के डेट में बहुत कॉमन लग रहा हो, लेकिन लेकिन जब एक्विनस के समय की जो परिस्थितियाँ थी, लगभग 700 वर्ष पूर्व, जो क्या ये बातें कहना या सोचना, कल्याण की बातें करना, पॉपुलेशन कंट्रोल की बातें करना, ये सब बहुत पहले एक्विनास ने जो है वो के, के जो विचार हैं उसमें देख उसमें जो चाहे राज्य की देखभाल से संबंधित हो, अपने जो नगरवासी हैं उनके देखभाल से संबंधित हो, राज्य की सुरक्षा से संबंधित बातें हों, समानता से संबंधित बातें हों, स्वतंत्रता से संबंधित बातें हों, तो उस समय ये बड़ी बातें थी। बड़ी बातें क्यों थी कि मध्ययुगीन काल जो था उस समय जो था निरंकुश राजतंत्र था, निरंकुश राजतंत्र था और क्या था, धर्मतंत्र का बोलबाला था। जो मध्ययुगीन काल जो इसी के लिए ही जाना जाता है कि निरंकुश राजतंत्र था और धर्म का जो था वो चरम सीमा पर था, वो उसका बोलबाला था और हर चीज़ पर धर्म का जो है आधिपत्य था और अज्ञान का बोलबाला था और इस तरह से पूरा अज्ञान का बोलबाला था। और उस समय में लोगों की भलाई की बात करना, आ, करने की बात करना, सोचना या बोलना एक बहुत बड़े रेवोल्यूशन या क्रांति की बात थी। और उसका साहस जो है एक्विनस ने उस समय जो है वो करने का साहस किया और उसने बताया कि नहीं, ये भी हो सकता है, जो राज राज राजा का कर्तव्य क्या हो सकता है, राजा को कैसे काम करना है, जन कल्याण ही उसकी भलाई है, एक सीमित सरकार होनी चाहिए, पॉपुलेशन कंट्रोल होना चाहिए, स्वतंत्रता समानता मिलना चाहिए, सीमित शक्तियों का प्रयोग करना चाहिए। तो इन सारी बातों की चर्चा जो है उस समय एक क्रांति के समान थी और उसमें उसने इसने साहस किया और इन सब अपनी बातों को, विचारों को जो है वो रखा। अब इसके बाद ये तो कुछ उसके राज्य से संबंधित विचारे थे, विचार थे। तो इस तरह से हम क्या देखते हैं, इस तरह से हम देखते हैं कि जो संपूर्ण जो मध्ययुग युग जो काल था, ये समय था, में सेंट थॉमस जो थे, Saint Thomas Aquinas सबसे बड़े विचारक और दार्शनिक हुए उस काल में। और उनकी उनकी दार्शनिक विचारधारा जो है कि तीन मुख्य विशेषताएं जो हैं वो हमें समझ में आती है। पहली जो है वो है कि राजनीति के क्षेत्र में उसने अरस्तु की कृतियों और विचारों को का पुनर्जीवन जो है वो किया या पुनर्जीवन किया है। इसमें पहली जो उसकी बात हमें समझ में आती है उसकी विचारधाराओं से, उसकी दार्शनिक विचारधारा से पहली जो इम्पोर्टेंट बात हमें समझ में आती है कि उसने जो राजनीति से संबंधित अरिस्टोटल ने जो विचार दिए थे यूनान यून, उस समय के काल में, प्राचीन समय में, तो उसको पुनर्जीवित जो है फिर से इन्होंने Saint Thomas Aquinas ने किया है। दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात समझ में आती है वो ये है कि अरस्तु और सेंट ऑगस्टाइन, एरिस्टोटल और सेंट ऑगस्टाइन के सिद्धांतों में एक जो है समन्वय स्थापित करने का प्रयास किया गया है, जैसा कि इतिहास में बहुत कम मिलता है। मतलब दोनों एक ठीक विरोधी विचार के थे और उन दोनों में कोऑर्डिनेशन करके एक इन्होंने उन्होंने जो एक कंसेप्ट दिया राज्य का, वो उस समय के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट था और समय की ज़रूरत की उस समय मांग थी। एक समय एक समय था जिस समय प्राचीन विचारक जैसे कि अरिस्टोटल जो सिर्फ विवेक तर्क की बातें करते थे, विवेक की रीजन पर फोकस करते थे, वहीं दूसरी तरफ जो ये थे वो जो है वो विश्वास, फेथ पर बात बात करते थे, विश्वास पर, माने अतार्किक चीज़ था। तो इन दोनों को एक वैज्ञानिक जो चीज़ें थी और एक अतार्किक लॉजिकल चीज़ें थी, इन दोनों में एक एक बहुत ही अच्छा सुंदर समन्वय स्थापित करने का जो है काम जो है Saint Thomas Aquinas ने किया है। तीसरी जो इम्पोर्टेंट इनके जो दार्शनिक जो विचारधारा है उसे हमें समझ में आती है, जो महत्वपूर्ण बात कि ये इन्होंने जो यूनानी और रोमन यूनानी और रोमन और मध्यकालीन जो जितने भी धर्माचार्यों के विचारों का एक अद्भुत सम्मिश्रण है। मतलब इनके विचारों में कोई एक ही विचार नहीं है। मतलब इन इनके विचारों में आपको यूनानी जो प्राचीन विचारक थे उनका भी समन्वय है और जो रोमन जो विचारक थे उस समय उनका भी समन्वय है, मिलता है, देखने को मिलता है। और जो मध्यकालीन जो धर्माचार्य लोग थे, पोप लोग थे, उनके भी विचारों का मतलब एक अद्भुत सम्मिश्रण देखने को हमें मिलता है और इसलिए इसको जो है वो मध्य युग का अरस्तु भी कहा जाता है। और वह जो है मध्ययुगीन युग की समन्वयवादी विचारधारा का सर्वोत्तम जो है व्याख्याता हैं। इस उनसे पहले भौतिक क्षेत्र में यूनानी, रोमन और ईसाई सभ्यताओं का मिश्रण हो चुका था। उसने बौद्धिक क्षेत्र में यूनानी बुद्धिवादी और ईसाई श्रद्धा का समन्वय किया है। उनके समन्वयवादी प्रयास से राजनीति शास्त्र का एक नया रूप जो है वो नया रूप उभर कर सामने आया या उसका जन्म हुआ, प्रादुर्भाव हुआ। उसने अरस्तु की राजनीति को सिसरो, ऑगस्टाइन और बाइबल के विचारों से मिलकर उसका एक जो है वो कायाकल्प जो है वो करने का प्रयास जो किया है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो मध्य युग था और मध्य मध्ययुगीन कालीन जो विचारक थे उसमें सेंट थॉमस का नाम जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है और इनकी विशेषता ये थी कि इन्होंने विचारों का समन्वय किया। उस समय की जो परिस्थितियाँ थीं उसको समझते हुए, उसको जानते हुए और एक समन्वयवादी विचारधारा का प्रतिपादन किया और वह प्रतिपादन करते हुए राजनीति के क्षेत्र में या राजनीति शास्त्र के क्षेत्र में उनका जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है। तो ये था कुछ संक्षेप में Saint Thomas Aquinas के बारे में जो हमने चर्चा की। तो आज आप आई होप आपको समझ में आया हो। अगर आपको के कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाके आप उसमें प्रश्न डाल सकते हैं। अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो आप लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को बताएं ताकि वो जो है वो भी इसको पढ़ के वो जो है अपने कोर्स को पूरा कर सकें। ठीक है, आज का क्लास जो है हमारा यहीं समाप्त होता है। नए क्लास के साथ हम बहुत जल्द फिर मिलेंगे। तब तक के लिए घर में रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें। Thank you all of you.